Hello students, इस video में हम जानेंगे Indian Penal Code के topic theft, extortion, robbery and dacoity के बारे में, उसके डेफिनेशंस, इंग्रेडिएंट्स एंड Punishment से रिलेटेड इंपॉर्टेंट प्रोविजंस डिस्कस करेंगे। Theft, extortion, robbery and dacoity defined है चैप्टर 17 के सेक्शन 378 से लेकर 402 तक। चलिए इसको हम डिटेल में समझते हैं। Theft under IPC. Theft यानी चोरी डिस्कस्ड है IPC के सेक्शन 378 में, जो कहता है कि कोई व्यक्ति किसी की Movable Property को उसके ओनर से छीन लेता है बिना उसके कंसेंट के, तो उससे Theft माना जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, गाड़ी, गहने, पैसा इत्यादि। Movable Property डिफाइंड है IPC के सेक्शन 22 में, जो इंक्लूड करता है कॉर्पोरल प्रॉपर्टी, ऐसी प्रॉपर्टी जो हम अपने सेंसेस से महसूस कर सकते हैं, कोई भी ऐसी चीज जो लैंड ना हो एंड धरती से अटैच ना हो। अभी देखते हैं Theft के कुछ इंग्रेडिएंट्स। फर्स्ट, Dishonest Intention. किसी व्यक्ति का अगर चोरी करने का या दूसरों को लॉस पहुंचाने का इरादा हो। सेकेंड, Movable Property. Theft बस Movable Property पर हो सकती है एंड जो धरती से अटैच नहीं है एंड जिसे हम देख सकते हैं एंड फील कर सकते हैं। थर्ड, विदाउट कंसेंट। जब चोर ओनर के इजाज़त के बिना उसका सामान ले जाए, अगर कंसेंट होगी तो वो Theft नहीं कहलाया जाएगा। Fourth, moved out of possession of other. जब भी प्रॉपर्टी को ओनर के पोजेशन से हटा दी हो। चलिए इसे हम एक इलस्ट्रेशन से समझते हैं। ए जेड की सर्वेंट है एंड जेड ने उसको एक प्लेट का ध्यान रखने बोला है, बट ए धोखे से प्लेट लेकर भाग जाती है बिना जेड के कंसेंट के। क्या ए ने Theft कमिट किया? यस, किया है। अभी हम डिस्कस करते हैं Extortion के बारे में। Extortion डिफाइंड है IPC के सेक्शन 383 में, जो कहता है कि अगर कोई व्यक्ति पूरे इंटेंशन के साथ सामने वाले को इंजरी पहुंचाने के फियर में डाल रहा हो एंड सामने वाले को डिसऑनेस्टली इंड्यूस करता है कि वो अपना कोई प्रॉपर्टी या वैल्यूएबल सिक्योरिटी उस व्यक्ति को दे दे, तो उसे Extortion कहा जाएगा। इंजरी का डेफिनेशन सेक्शन 44 में दिया गया है, जो कहता है कि इंजरी एक इलीगल हार्म है किसी व्यक्ति के शरीर को, दिमाग को, इज्जत को या प्रॉपर्टी को।
वैल्यूएबल सिक्योरिटी मेंशन्ड है IPC के सेक्शन 30 में, जिसका मतलब होता है एक document related to legal right. अगर एक व्यक्ति किसी को एक्सटॉर्ट कर रहा है एंड उसे डरा रहा है कि वो ऐसा कोई मटेरियल पब्लिश कर देगा जिससे सामने वाले का इमेज खराब हो जाए, भले वो पब्लिशिंग मटेरियल सच हो या झूठ, वो Extortion कहलाया जाएगा क्योंकि वो सामने वाले को फियर में डाल रहा है। Extortion के कुछ इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। फर्स्ट, फियर ऑफ इंजरी। जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया, इंजरी चार चीज़ों की होती है, body, mind, reputation and property. ये प्रेजेंट में हो सकता है या फ्यूचर में। सेकेंड, डिसऑनेस्ट इंड्यूसमेंट। सामने वाले को प्रॉपर्टी डिलीवर करने के लिए इंड्यूस कर देता है। Third, to deliver to any person any property, both movable और इमूवेबल, वैल्यूएबल सिक्योरिटी और anything which can be converted into valuable security. यहाँ प्रॉपर्टी या वैल्यूएबल सिक्योरिटी डिलीवर होती है, भले मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी हो। एक इलस्ट्रेशन देखते हैं। ए जेड को धमकी देता है कि वो जेड के बच्चे को अगवा कर लेगा अगर वो एक प्रॉमिसरी नोट को साइन करके ए को नहीं देता। जेड डर के मारे नोट साइन करके ए को डिलीवर कर देता है। ए ने Extortion कमिट किया। अभी जानते हैं रॉबरी के बारे में। रॉबरी डिफाइंड है IPC के सेक्शन 390 में एंड ये एक क्रिमिनल ऑफेंस है। रॉबरी तब कहलाया जाएगा जब एक व्यक्ति दूसरे से प्रॉपर्टी ले लेता है इन फॉलोइंग चीज़ों से। फर्स्ट, जब ये फोर्स यूज होता है या उसका डर दिया जाता है। सेकेंड, जब इंजरी या उसका डर दिया जाता है। थर्ड, अगर सामने वाले को मारने की कोशिश की हो या उसे बुरी तरह से घायल कर दिया हो। फोर्थ, यहाँ प्रॉपर्टी ईदर मूवेबल या इमूवेबल हो सकती है, बस ये ज़रूरी है कि वो एक्ट क्रिमिनल इंटेंशन एंड वो ओनर से परमानेंटली वो प्रॉपर्टी ऑब्टेन करने के लिए की गई हो। इसे एक इलस्ट्रेशन से समझते हैं। रात के समय एक सुनसान रास्ते पर ए बी को बंदूक दिखाता है एंड उसे धक्का देकर उससे उसका पर्स और गहने चुरा लेता है।
यहाँ रॉबरी के सारे इंग्रेडिएंट्स फुलफिल हुए हैं। यहाँ पर थ्रेट ऑफ फोर्स था जब गन दिखाया गया था, फियर ऑफ इंजरी थी जब बी सुनसान रास्ते पर अकेली थी एंड ए उसे आसानी से चोट पहुंचा सकता था, एंड अटेम्प्ट था पर्सन को या उसके प्रॉपर्टी को इंजर करने का जब उसका पर्स और ज्वेलरी चोरी हो जाए। अभी हम आते हैं हमारे लास्ट टॉपिक पर जो है डेकॉइटी। डेकॉइटी मेंशन्ड है IPC के सेक्शन 391 में। जब रॉबरी 5 या उससे ज़्यादा लोग कमिट करते हैं तो उसे डेकॉइटी कहा जाता है। डेकॉइटी का मतलब गैंग रॉबरी होता है। ये ऑफेंस हर एक स्टेज ऑफ क्राइम पर पनिशेबल है। हर कोई व्यक्ति जो इसमें इन्वॉल्व है वो डेकॉइटी कमिट करता है। अभी चलिए हम देखते हैं इन चारों से IPC में क्या Punishment है। As per section 379 of IPC, जो पर्सन Theft कमिट करता है वो 3 साल के लिए इम्प्रिजन्ड होगा या उसे फाइन देना होगा या दोनों करना पड़ सकता है। एज पर सेक्शन 384 ऑफ IPC, जो कोई भी Extortion कमिट करता है उसको 3 साल का इम्प्रिजनमेंट या फाइन या दोनों से पनिश किया जाएगा। एज पर सेक्शन 392 ऑफ IPC, एक व्यक्ति जो रॉबरी के ऑफेंस के लिए गिल्टी है उसे 10 साल के रिगरस इम्प्रिजनमेंट या फाइन या दोनों से पनिश किया जाएगा। अगर रॉबरी सनसेट एंड सनराइज के बीच किसी हाईवे में की गई हो तो इम्प्रिजनमेंट 14 इयर्स तक एक्सटेंड हो सकता है। As per section 395 of IPC, dacoity का Punishment है इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ या with 10 years rigorous imprisonment and ये फाइन के लिए भी लायबल होगा। स्क्रीन पर दिए गए टेबल के हेल्प से आप ये सारे प्रोविजंस इजीली समझ सकते हैं। तो ये थे provisions related to theft, extortion, robbery and dacoity in IPC. Please check the description box for more information about plea. Thank you.